नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यह है कि जो उत्तर प्रदेश कारागार प्रशासन व सुधार विभाग में महिला व पुरुषों के लिए जेल वार्डर, फायरमैन पुरुष व आरक्षी घुड़सवार पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2016 की ऑफलाइन लिखित परीक्षा होनी थी, वह उसकी डेट क्लियर हो गई है 19 व 20 दिसंबर को। सूबे के 10 जिलों में स्थित 335 परीक्षा केंद्रों पर होगी। दो पालियों में होने वाली परीक्षा पर स्पेशल टास्क फोर्स एसटीएफ की भी सीधी नज़र होगी और परीक्षा केंद्रों पर पुलिस का कड़ा पहरा रहेगा। लिखित परीक्षा में निगेटिव मार्किंग भी की जाएगी। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष डीजी आर के विश्वकर्मा ने बताया है कि आगरा में 30, प्रयागराज प्रयागराज में पैंसठ, बरेली में 8, गौतम बुद्ध नगर में 3, गोरखपुर में 35, गाजियाबाद में 5, कानपुर नगर में छप्पन, लखनऊ में बहत्तर, मेरठ में 3 तथा वाराणसी में अट्ठावन परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। जेल वार्डर पुरुष के 3638 व जेल वार्डर महिला के 626, फायरमैन पुरुष के 2065 तथा आरक्षी घुड़सवार पुलिस के 102 पदों के लिए लिखित परीक्षा 19 व 20 दिसंबर को दो दो पालियों में होगा। हर परीक्षा केंद्र के बाहर 112 की पीआरबी तैनात रहेगी। प्रत्येक अभ्यर्थी को मुख्य गेट पर वहां गहन चेकिंग के बाद ही प्रवेश दिया जाएगा। सभी परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए जाने के निर्देश भी दिए गए हैं। इसके साथ ही परीक्षा केंद्रों पर कोविड-19 की गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन कराए जाने का निर्देश दिया गया है। एक कक्षा में कुल 24 अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। मेन बात यह है कि इसमें अनिवार्य क्या है। अनिवार्य होगा आधार कार्ड। डीजी भर्ती बोर्ड का कहना है कि अभ्यर्थी के लिए प्रवेश पत्र के साथ अपना आधार कार्ड लाना अनिवार्य होगा। प्रवेश पत्र व आधार कार्ड के जरिए ही अभ्यर्थी की पहचान के बाद ही उसे परीक्षा केंद्र के भीतर जाने दिया जाएगा। दोनों हाथों के अंगूठों का होगा बायोमेट्रिक। अभ्यर्थी के दाहिने व बाएं दोनों हाथों के अंगूठों के बायोमेट्रिक चिन्ह लिए जाएंगे। अब तक बाएं हाथ के अंगूठे का चिन्ह लिया जाता था। दौड़ के दौरान कई बार अंगूठे का बायोमेट्रिक चिन्ह न मिलने से अभ्यर्थी को दिक्कत का सामना पड़ता था। असुविधा से बचने के उद्देश्य से यह निर्णय लिया गया है। तो इसका इंतजार खत्म हो गया है। अब आप हमारे यूट्यूब चैनल पर भारतीय संविधान से रिलेटेड जो हमारी प्लेलिस्ट है भारतीय संविधान व राज व्यवस्था, उसमें जितने क्वेश्चन हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए, वहाँ से रिवीजन कर सकते हैं। और हमने हिंदी भी शुरू कर दिया है और बहुत से सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो आपको मिल जाएंगे जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। तो बिना समय गवाए अब कम से कम आठ घंटे लगातार स्टडी करिए और एग्ज़ाम को क्वालिफाई करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हम आपको ऐसे अपडेट देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।